कि अनुन हां कहा पर हो शेर के बच्चे बहुत बड़ा रिस्क ले रहे हैं किसी को बता नहीं चलना चाहिए तु यह सब छोड़ और मुझे यह बता कि जगा अहां चल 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 तुझे दिखाता हूं चल कहा पर है यार उस फॉरस्ट अफिसर ने यहीं जगा बताए थी देख वो रहे दो अनमोल रत हैं वो सरकस वालों से बात कीती मैंने शेर के एक एक बच्चे के लाकों मिल सकते हैं वे कहां जा रहा है श्श आना भागल हो गया क्या आनामात श्रिया जी, आप ऐसे कंडिशन में क्यों परेशान हो रही हैं, मैं जाकर देखता हूँ ना, आप रुखिये, प्लीज नहीं जी जा जी, मैं भी चलती हूँ ना साथ में इसे कैसे भी करते श्रिया को सुखा दीजे, एक बार वो बेहोश्ट हो जाएगी, इसके बाद किटनेप का थाम बिलकुल असान हो जाएगा श्रिया जी, प्लीज, अपना कुछ दिर आराम करिए, ठीक है भटी, मैं देखता हूँ रोज भईया को, हाँ कविता, जंदी कुछ सोच, तेरे फुमाल कैसे सोंगा जी उस लड़की को, कोई एडिया सोच, जंदी अले लिगया एडिया यह अचानक स्मेल अरे, बार्बीडॉल, तू यहां क्या कर रही है? अरे, बार्बीडॉल, तू यहां क्या कर रही है? वो मेरी फ्रेंड रहती है न, इजर, उसे मिलने आई थी न, तू अरे, बार्बीडॉल, न, यहां कर रही है? यह ले यह ले बटा, नाक दख ले अरे, ले ले अपने लिए न, सही अपने बच्चे के लिए अरे, केच्छे में पॉइजन होता है बच्चे की सहथ को नुकसान पॉंच सकता है अरे, यह अपने नाक पर रख ले न, दो मिनिट में पेहोश हो जाएगी क्या? मतलब यह नाक पर नहीं रखेगी तो पास के मारे पेहोश हो जाएगी ले, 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 ले हो, हो, बेहोश हो, बेहोश क्यों नहीं हो रही है यह वर्भी डॉल को हो, क्यों नहीं रहा कुछ? श्रया जी ताई जी, यह रख लीजे, मैं आती हूँ ए बेबे रोहिद भाया को मैंने विरिंदावन जंगल के तरफ जाती हूँ है देखा है मैं आता हूं उनको देखकर तो जलिए जीजाजी, मैं भी जलकी हूँ आप ऐसे आलक में जंगल जाएंगे ठीक नहीं है जीजाजी, नहीं मेरा आना बहुत जरूरी है, चलो ना चलिए यह यह तो ऐसे मतक के चल दी जैसे इंपोर्टर वाला परफियूम सुमगा हो इसे तो कुछ हुआ ही नहीं यह केशव भी ना ऐसे बचाने के लिए सस्ती वाली बेहोशी के दवाई लाया होगा इसे मैं छूरूंगी नहीं इसे मैं केशव यह श्रेया के बच्चे नहीं कितने क्यूट हो यार मेरे शेर मेरे लॉट्टरी की टिकेट काटना मता प्लीज क्या है भाई हाँ क्या कर रहे हो ओ साले साफ क्या क्या कर रहे हो जीजेप आप यहां पर क्या कर रहे हो अर यह पाउंसे प्रीट के बिल्ली है यह तम टाइगर जिसना चांप लग रहा हुआ जीजेप शेरी है हाँ है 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 साले साफ औरिजिनल टाइगर हाँ टाइगर बच्चा हाँ हाँ तो तो जो उसे निचे रखो यह इसे लेके गुम्राज इसे गुप्ता जी का पमेंगें टागो अरे चिल्लाओ मत दर जाएगा बेबी डर जाएगा यहां बेबा डर रहा यार रखो न है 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 यह मैने कुछ नहीं मुझे कुछ नहीं पता जहां जी यह देखे न जेखे यह यह शेर का बच्चा यह तो वही है ना वो पंडे जी बात कर रहे थे हाँ हाँ पर तुम आप तुम तुनों यहां पर क्या कर रहे हो भाया आप यहां पर क्या कर रहे मतलब आप फोन पर शेर के बच्चे को उठाने की बात कर रहे थे भाया कहा लेके जा रहे इससे मैं ना मैं इस बच्चे को वो गोद ले रहा हूँ अरद को दले रहे हो यह हमको गोद ले लेगा क्या कर रहे हुआ छलेशाहल रखे उसको नहीं, जी रजी भहिया का तो कुछ और ही प्लान है बताइए भहिया क्या करेंगे आप इसके साथ श्रीया तुम भी ना यार जब देखो सही गलत का मोर्चा लेकर खड़ी हो जाती हो तुम ऐसे तुम फैमिली के लॉयर बनती हो आज अचानक से अब एनेबल एक्टिविस बन गई तुम आयार तुम्हारी तकलीफ क्या है मैं मैं इस बच्चे के लाद कुछ भी करूँ जानवर है ना यह जानवर है तो क्या हुआ है तो बच्चा ही ना बच्चे को मा की ज़रुरत होती है और अगर इने बच्चे को कोई मुसे अलग करे मैं देख नहीं पाऊंगी और ऐसे भी शेर के बच्चे या किसी भी मैं करो अब अब भया बच्चे को अभी के अभी नीचे रखो देखो श्रयाप तु मेरा मेरा टाइम वेश मत करो तुम जाओ यहां से मुझे मेरा काम करने दो जाओ तुम यहां से भाईया अभी के अभी नीचे रखिए अभी के अभी नीचे रखिए अगे उसकी अम्मा अम अपने बच्चे को लेने आ गई हो डर्ना मत डर्ना मत जीजा जी आप डर्रे हो हाँ मैं अपने आपको ही बोल रहा हूँ डर्ना मत जीजे डर्ना मत डर्ना मत किया मैंने कहा था ना बच्चे को छोड़ दीजे अपने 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 देखो प्यार से प्यार से उठाए था मैंने बच्चे को जलाभी खोटी पोचाहीं रख रहा हूँ बच्चा भी हाशी रही तेखो उच नहीं हो उचको रख दिया श्रया शूजया जजी जजे को अधा वार बागो बागो शूए बागो शूएँ़ याउब शूएँ़ झाल झाल कि शुर्णी तु मुझे अटाग कर रहे थी, इसे क्या हुआ, देखो, तुम माँ हो, मैं भी एक माँ हूँ, और तुम्हारा दर्द समच सकती हो, फर वो देखो, तुम्हारे बच्चे, सुरक्षिते, लीस? है, हालो, हाँ, आजाई एंवापेस, बड़ी गूरु माँ बनने चली थी, वो तो हुआ नि, श्रीया को ब्योज करने चली थी, खुदी लुडग गई, बड़ा तीसमार खान समझता है ना अपने आपको, तु खुदी करना, उसको किननाप, करूंगा, नहीं करूंगा, क्योंकि मेरा प्लाइन कभी फेल नहीं होता है, नारियल, नेरी बात मान, ये नारियल उसके सर पर पूड़ेगा ना, नारियल के दस चुकड़े हो जाएंगे, श्रीया को बाल भी बाका नहीं होगा, प्लाइन ये है कि श्रीया की गोदभराएगी रसम होने वाले है, उस रसम में वो बिल्कुल ऐसा ही नारियल लेके बैठेगे, आपको क्या करना है उस नारियल की जगे पे ये नारियल उसको पकड़ा देना है, पास। नारियल की अदला बदली, हाँ? तुप परी, इतना भुज़ूंदार, ये नारियल असले है, ये लोकंड का तरी तरह नकली, इतना भुज़ूं क्यू है? वक्ताने पे सबता चल बे आएगा, ये बो करेगा जो आपने कर पाई जीजा जी, शेर, जीजा जी, शेर जीजा जी शेर शेर नहीं शेया शेरा वाली माता जीजा जी नहीं पोई खत्रा नी ए बच गये हम हाँ दई बोशेर नी बैबै बैला नहीं एक एक इसा हुआ कैसे उन्हें ममी से बात करनी होगी ममी अरे श्रिया कहा है ममी अभी तक नहीं आई है दो घंटे होगे अपना पोन भी छोड़के गई है अरे हाँ हम सब तयारियों में व्यस्ते ज्यान ही नहीं दिया ममी मुझे अब पेंशन हो रही है ऐसी हाला तुम कहां भी ना बताया चली गई है वै भाव बहुत टेंशन लेता है आजाएगी चिंता बद कर श्रिया और जीजा ठीक तो होगे ना मैं तो डर के वहां से भाग गया था बताने उनके साथ क्या होगा सविता अक्यले कितना काम करेगी तू जा दूसरे काम कर यह मैं संबालती है जा ठीक है देदिया आये बहन जी आये मम्मी श्रिया का पता नहीं चल रहा है मुझे अब डर लग रहा है मैं पोलिस में रिपोर्ट करा दो किया उसकी कोई जरद नहीं है अरे काहा थी श्रिया तुम सब कितने परेशान होगे तुम्हें पता है वो बस कुछ काम था नहीं ने कहा था ना आ जाएगी ऐसे टेंचन लेता है अगर श्रियान ने सब को बता दिया कि मैं शेर के बच्चों को चुडाने के लिए गया था तो बहुत बड़ी गड़ड हो जाएगी मुझे कुछ करना होगा आओ रोहित अगर देखो यह नेक्लस लिए अपना काफी दिन से नाइस मेरी नजर थी थाज लियाई वरी गुट विल तुम्हें बजवाने को मैंने बोल दिया है ठीक है वरी गुट जयादा का नहीं है सवा लाग का है जब सवा लाग क्यों कोई प्रॉब्लम है तुमना ही तो बोला था जो पसंदाय ले आना नहीं नहीं सवा लाग का ले लिया हो था तुम पे तो कर दोगे ना चले गा हाँ हाँ बेटो लाग को कमाता उन शेर के बच्चों से सारा प्लैन चौपड कर दिया श्रीया ने अब मम्मी मम्मी मुझे आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी है अमेने बिटा बात में बंडेची आई आईए शेर, पीछे मूर के मात इखना देखो तुमने मेरा प्लैन तो चौपड करी दिया है पर प्रीज माया का दिन खराब मत करना ये गोद बारे के रसम अच्छी से हो जाने तो भाया, अखर आपको किसी की फिलिंग्स की इतनी परवा होती न तो आप जो करने जा रहे थे वो नहीं करते शेया, मुझे तुम्हारा लेक्चर नहीं सुनना है प्लीज मैं तुम्हारे हाथ चोड़ता हूँ आज मम्मी के सामने करपया करके कुछ मत पुलना प्लीज ये गोद बाराई की रसम अच्छे से होने तो प्लीज साविता जी, गोद भराई की रसम शुरू कीजिए मुरत का समय निकला जा रहा है श्रया मैटा, चल जल्दी से आजा पंडीची बुला रहे है गोद भराई के लिए और हाँ, तु बोल रहे थी कि तुझे कुछ जरूरी बात कर भी थी क्या हो अबता, पार्भी डॉल, चल बैट जा, मूरत निकला जा रहा है अभी कुछ ने कहना चेहां उचे मम्मी को, मैं उन्ते बोद पराही के बात बात परूँगे ओम शर्वे वांगल वंगले, शिवे शर्वात साधिके, शनने त्रंब के गवरी, नाराइने नमोस्तोते झाल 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 लक्ष्मी मा करे, मेरी दोनों बहुए और उनके बच्चे हमेशा स्वस्त्र है, सब कुछ अच्छे से हो जाए बाया, श्रेया, एक और अपनी जिंदगी में कई रिष्टे ने भाती हैं, कभी बेटी बनकर, कभी पत्नी बनकर, कभी बहु बनकर, तो कभी बहन बनकर मेरे तीम-तीम बच्चे हैं, और मैं बहुरोसे के साथ कह सकती हूँ, यह मा और बच्चे का रिष्टा सबसे खुबसुरत होता है तुम दोनों अपनी जिंदगी का सबसे खुबसुरत और सबसे एहम सफर शुरू करने जा रही हो मा लक्षमी करे, इस सफर में दोनों को खुब खुश्या आदे यह फोन के आवाज कहां से आ रही है यह आवाज तो मेरे बैग में से आ रही है यह फोन? फोन केसे आया मेरे पास? हलो? हलो श्रेया जी, कैसी है यह कौन हो तुम और यह फोन मेरे पास कैसे आया? इतने सारे सवालों के जवाब देने का वौत नहीं है मेरे पास जो चाप सुनिये जो मैं बोल रहा हूँ आपके हाथ में जो नारियल है उसे नीचे मत रखिएगा आपके हाथ में जो नारियल है उसमें बॉंग है आप सब अवश्य है अपने माता पिता से अध्याथी प्रेम करते होंगे किन्तो इस प्रेम को कभी अपने माता पिता के सामने व्यक्त किया है यदि नहीं तो आज है शुपकारी को कीजिए क्योंकि माता पिता का निस्वार्ट प्रेम सदैव नहीं रहेगा आपके पास इसलिए भगवान के लिए इस पहुमूल्ले उपहार का दोनों हाथों से अभिनंदन कीजिए जो माता पिता की पूरी करते है आस उनहीं के घर में लक्ष्मी करती है निवास आप समझे ना मेरी ये शुप बाती और लाप की बाती समझते रहें क्योंकि लक्ष्मी पहले समझ में आती और तभी घर में आती झाली